नमस्कार दोस्तों, Festive Season चल रहे हैं तो आज मैं बना रही हूँ Tyohar ki Thali, जिसमें हम प्याज और लहसुन का यूज़ नहीं करेंगे, इसे बिल्कुल सात्विक तरीके से बनाएंगे। तो चलिए फटाफट थाली बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक बर्तन में आधा लीटर दूध चढ़ाया है। मीठे में मैं सेवई बना रही हूँ, तो जब दूध गर्म हो जाएगा तब हम आगे का प्रोसेस करेंगे। अभी मैंने दूध को दूसरे बर्नर पर शिफ्ट कर दिया है और इधर कुकर चढ़ा दिया है। कुकर में मैं जीरा राइस बनाऊंगी। अब कुकर में एक चम्मच घी डालेंगे। अब इसमें एक टीस्पून जीरा, एक बड़ी इलायची, दो लौंग और चार काली मिर्च डालेंगे। यहाँ मैंने दो कप बासमती राइस लिया है, जिसे दो तीन पानी अच्छे से धोने के बाद दस मिनट के लिए भिगोया था। इसे कुकर में ऐड कर देंगे। अब नमक डालेंगे और अब चावल में पानी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे तीन कप पानी डाला है। जितना भी चावल लेंगे उसका डेढ़ गुना पानी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो कप चावल लिए हैं, इसलिए तीन कप पानी डाला है। अब कुकर बंद करके इसमें एक सीटी लगाएंगे। यहाँ मैं कुकर को साइड वाले बर्नर पे शिफ्ट कर रही हूँ। अब मैंने यहाँ पे एक बर्तन में पानी चढ़ाया है। पानी को बॉईल कर लेंगे। मैं Paalak Poori बनाऊंगी तो इसके लिए हम इस पानी में पालक ब्लांच करेंगे। और यहाँ पे दूध बॉईल हो गया है तो इसमें हम सेवई डालेंगे। मैंने यहाँ पे रोस्टेड वर्मिसेली लिया है। ये रोस्टेड है तो सीधे सेवई को दूध में ऐड कर देंगे। मैंने आधा कप सेवई लिया है। अब मैंने इसमें दो इलायची क्रश करके डाला है और अब लास्ट में इसमें शक्कर ऐड करेंगे। तो मैंने इसमें तीन चम्मच शक्कर डाला है। इतनी शक्कर इतनी सेवई के लिए सफिशिएंट है। अब सेवई को दो तीन मिनट और बॉईल करेंगे और ये देखिए सेवई पक गई है तो गैस ऑफ कर देंगे। सेवई ठंडी होने के बाद थिक होगी, इसलिए इसे और ज़्यादा बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। इधर हम पानी को चेक कर लेते हैं। पानी बॉईल हो गया है तो अब इसमें हम पालक डालेंगे। ये ढाई सौ ग्राम पालक है जिसे अच्छे से धो लिया है। अब पालक को पानी में दो मिनट तक बॉईल करेंगे। इसका कलर मेंटेन रखने के लिए इसमें एक टीस्पून शक्कर डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे। दोनों चीज़ों को पानी में मिला देंगे। पालक को बॉईल करते हुए दो मिनट हो गए हैं तो गैस ऑफ कर देंगे और अब इसे फटाफट ठंडे पानी में डालेंगे। ऐसा करने से पालक की कुकिंग प्रोसेस आगे की रुक जाती है और इसके पत्ते भी ग्रीन बने रहते हैं। अब पालक को ड्रेन करेंगे तो पानी से पालक को निकाल कर छन्नी में डालेंगे। ड्रेन करने के बाद पालक को दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। यहाँ चावल में एक सीटी लग चुकी है, कुकर का प्रेशर भी निकल गया है तो इसे खोल लेंगे। और ये देखिए चावल का एक एक दाना बिल्कुल अलग है। तो अभी हम चावलों को साइड में रखेंगे और गैस की तरफ चलते हैं, क्योंकि अब सब्जियां बनाएंगे तो तो पहले मैं गोभी मटर की सूखी सब्जी बनाऊंगी। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई को गैस पे चढ़ा के इसमें दो टेबल स्पून सरसों का तेल डाला है। तेल को गर्म होने देंगे। आप इसमें refined oil भी डाल सकते हैं। मैं इस सब्जी को सरसों के तेल में ही बनाती हूँ। अब तेल में एक टीस्पून जीरा डालेंगे, hari mirch बारीक काट के डालेंगे, दोनों चीज़ों को सौते करेंगे। अब इसमें आधा टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च और नमक डालेंगे। मसालों को चलाएंगे और अब इसमें गोभी और मटर ऐड करेंगे। अब दोनों चीज़ों को दो मिनट तक भुनेंगे। ऐसे भुनकर सब्जी बनाएंगे तो सब्जी बहुत टेस्टी बनेगी। अब चार पाँच मिनट के लिए सब्जी को कवर कर देंगे और ज़रूरत पड़ने पर सब्जी में एक से दो टेबल स्पून पानी डाल सकते हैं। अब तुरंत नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं। तो पालक ठंडी हो गई है तो इसे ग्राइंड कर लेंगे। इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे, इसे ऐसे ही ग्राइंड करेंगे। पालक को ग्राइंड करके इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे और इसका कलर देखिए कितना बढ़िया आया है। तो इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। यहाँ मैंने पालक के पेस्ट में दो कप गेहूं का आटा ऐड किया है। अब एक टीस्पून kalaunji डालेंगे, एक टीस्पून azwain डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे और अब इसे गूंदेंगे। अभी इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। अगर आटा पेस्ट के साथ बाइंड हो जाता है तो इसमें पानी का यूज़ नहीं करेंगे। इस आटे को भी पूड़ी के आटे की तरह ही सख्त गूंदना है। आटे को बाइंड कर लिया है तो अब इसे हम चिकना करेंगे। चिकना करने के लिए एक टेबल स्पून refined oil डालेंगे और अब आटे को अच्छे से गूंदेंगे। आटा तैयार है तो अभी हम इसे ढककर साइड में रखेंगे। और यहाँ मैंने गैस ऑफ कर दिया था क्योंकि सब्जी रेडी है। चेक कर लेते हैं कि गोभी पकी है कि नहीं, क्योंकि मटर तो मैंने फ्रोजन यूज़ किया है। और ये देखिए गोभी पक गई है। तो अब सब्जी में हरी धनिया डालेंगे और सब्जी को बाहर निकाल लेंगे, क्योंकि ये लोहे की कढ़ाई है तो इसमें सब्जी को ज़्यादा देर तक नहीं छोड़ सकते, नहीं तो वो काली हो जाएगी और हमें दूसरी सब्जी भी बनानी है। तो अब गैस ऑन करके मैंने उसी कढ़ाई में दो टेबल स्पून refined oil डाला है। मैं बना रही हूँ यहाँ पे साबुत धनिया वाले आलू जो कि बहुत टेस्टी लगते हैं। तो मैंने यहाँ एक टेबल स्पून साबुत धनिया क्रश करके तेल में डाला है, एक hari mirch डाला है। अब दोनों चीज़ों को हल्का सा पका लेंगे। अगर आप लहसुन अदरक डालना चाहते हैं तो इस स्टेज में डाल सकते हैं। अब इसमें वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, एक टेबल स्पून पिसी धनिया डालेंगे, एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और सारी चीज़ों को चलाएंगे। एक टेबल स्पून जीरा मसाला डालेंगे और इसी टाइम पे गरम मसाला भी ऐड कर देंगे। अब सारी चीज़ों को चलाएंगे और अब इसमें उबले हुए आलू ऐड करेंगे। मैंने बड़े पीस में आलू काटा है तो इसे स्पैचुला से छोटे कर लेंगे। अब आलू को तीन चार मिनट अच्छे से भुनेंगे और अब लास्ट में इसमें हरी धनिया ऐड करके गैस ऑफ कर देंगे।
आलू की मज़ेदार सब्ज़ी रेडी है। तो अब हम अपने नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं। यहाँ मैंने तीन टेबल स्पून काजू और तीन टेबल स्पून खरबूजे के बीज को भिगोया है। इन्हें ग्राइंडर में डालेंगे और इनका एक पेस्ट बनाएँगे, क्योंकि मैं बना रही हूँ एक डिफरेंट टाइप की पनीर की सब्ज़ी जो कि बहुत टेस्टी लगती है और जो आपकी थाली में चार चाँद लगा देगी। अब मैंने ग्राइंडर में तीन टेबल स्पून फ्रेश मलाई डाली है। आप इसकी जगह दही भी ले सकते हैं, बस दही खट्टा नहीं होना चाहिए। अब मैंने ये बीट रूट का एक टुकड़ा लिया है, इसे छोटे छोटे टुकड़े में काट कर ग्राइंडर में डाल देंगे और अब इसे पीस लेंगे। यहाँ मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है और देखिए कितना स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। पैन को गैस पे चढ़ाकर उसमें एक टेबल स्पून butter डालेंगे और एक टेबल स्पून refined oil डालेंगे। अब दोनों चीज़ों को अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब इसमें एक टीस्पून जीरा डालेंगे और दो हरी इलायची क्रश करके डालेंगे। इसके सिवा इसमें कुछ नहीं डालेंगे। अब इसमें हम वो पेस्ट डालेंगे। पेस्ट डालने के बाद तुरंत चलाएंगे क्योंकि ये काजू का पेस्ट है और काजू स्टिकी होता है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो मैंने जार में आधा कप पानी डालकर बाकी का पेस्ट भी निकाल लिया है। अब ग्रेवी को अच्छे से पकाएंगे। इसमें एक टीस्पून शक्कर ऐड करेंगे क्योंकि इसका हल्का मीठा स्वाद अच्छा लगता है। और अब इसमें एक टेबल स्पून कसूरी मेथी क्रश करके डालेंगे। इसके बाद इसमें पनीर ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पनीर लिया है, जिसे क्यूब के शेप में काटा है। तो इसे हम ग्रेवी में ऐड कर देंगे। मैंने इस रेसिपी को प्याज और लहसुन के साथ भी बनाया है, जिसका वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है। आप आई बटन क्लिक करके देख सकते हैं। इस पनीर की सब्जी में टमाटर, कश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर या किसी भी तरीके का मसाले का यूज़ नहीं करेंगे, नहीं तो इसका कलर ख़राब हो जाएगा। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और एक hari mirch स्लिट करके डालेंगे और बस दो मिनट के लिए सब्जी को कवर कर देंगे। दो मिनट के बाद ढक्कन हटा देंगे और ये यहाँ पे Pink Gravy Paneer बनकर तैयार है। अगर आप इससे ज़्यादा पिंक कलर चाहते हैं तो इसमें बीट रूट की मात्रा बढ़ा सकते हैं। अब हम अपने नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं। तो दही के आइटम के बिना तो थाली अधूरी है। तो यहाँ मैं बना रही हूँ साउथ इंडियन रायता। तो मैंने यहाँ पे एक कप दही लिया है जिसे अच्छे से फेंट लिया है। अब रायते का तड़का तैयार करेंगे। तो इसके लिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पे मैंने तड़का लगाने के लिए एक बर्तन चढ़ा दिया है। इसमें हम एक टेबल स्पून घी डालेंगे। घी के गरम होते ही एक टीस्पून राई डालेंगे, एक टीस्पून जीरा डालेंगे, कड़ी पत्ता डालेंगे और गैस ऑफ कर देंगे।
गैस ऑफ करने के बाद इसमें थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च और एक खड़ी लाल मिर्च डालेंगे। तड़का रेडी है तो इसे हम दही में ऐड कर देंगे और अब इसमें हम थोड़ा सा जीरा पाउडर और काला नमक डालेंगे। अब सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और यहाँ पे ये साउथ इंडियन रायता रेडी है। तो अब पालक की पूड़ी तैयार करेंगे। आटा सेट हो गया है तो इसमें से पूड़ी के लिए लोई निकाल लेंगे। बहुत बड़ी लोई नहीं काटेंगे, नॉर्मल पूड़ी की तरह ही करेंगे। अब एक लोई लेकर इसे सिंपल पूड़ी की तरह बेलेंगे, बहुत बड़ी नहीं बेलेंगे। पूड़ी को बेल लिया है तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तेल गरम है तो इसमें हम पूड़ी को डालेंगे और देखिए ये कितने बढ़िया तरीके से फूल गई है। गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और पूड़ी का आटा हमेशा कड़ा गूंदेंगे। चाहे तो आप आटे में दो चम्मच सूजी भी ऐड कर लें, इससे पूड़ी देर तक फूली रहती हैं। पूड़ियाँ रेडी हैं तो चलिए पापड़ भी तल लेते हैं। और पापड़ तलना तो सबको आता है। ये मूंग के दाल के पापड़ हैं और इन्हें मैं मीडियम हाई फ्लेम पे तल रही हूँ। पापड़ को तलने के बाद इसे साइड पे थोड़ा सा झटक दें जिससे इसका एक्स्ट्रा तेल निकल जाए। सारी चीज़ें रेडी है तो चलिए थाली लगा लेते हैं। तो मैंने तो ये Tyohar ki Thali तैयार कर ली है, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। ये बिना प्याज लहसुन के सात्विक थाली है तो इसे आप भगवान को भी भोग लगा सकते हैं। दोस्तों, आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।